हाय एवरीवन, ये वीडियो एक निहायत ही दिलचस्प वीडियो साबित हो सकता है आपके लिए, क्योंकि इसमें हमने तकरीबन 45 Asian countries को प्रेजेंट किया है with their capital, currency and head of state. और आप हैरान होंगे कि जैसे जैसे आप इस इन इस इंफॉर्मेशन को सुनते जाएंगे या इसे ऑब्जर्व करने की कोशिश करेंगे तो आपको नई नई चीज़ें समझ में आएंगी, क्योंकि आप विजिबली तो दो चार चीज़ें देख रहे होंगे, लेकिन उसके पीछे आपको ये भी नज़र आएगा कि किसी मुल्क में कौन सा गवर्नमेंट सिस्टम है या वहाँ किस तरह के हालात हैं या वो किस तरह की डेमोक्रेसी या सिस्टम को प्रिवेल किए हुए है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला मुल्क है ईरान, जिसका कैपिटल है तेहरान और इसकी करेंसी है रियाल। उसके साथ ही उसका ब्रीफ वर्ड में भी लिखा गया है कि आप किस तरीके से, फॉर सपोज अगर रियाल ना लिखा हो, ईरान ना लिखा हो, तो आई आई I R R से भी आप समझ सकते हैं कि they are talking about currency of Iran. अब यहाँ के हेड हेड ऑफ स्टेट या प्रेसिडेंट जो है वो है सैयद इब्राहिम रसूल सादती। इसके अलावा ईरान में सुप्रीम लीडर भी होता है, जो कि बेसिकली उनके मज़हब के सिलसिले में उन्हें गाइड करता है, वो एक और है। नेक्स्ट है इंडिया, जिसका कैपिटल है न्यू दिल्ली और इसकी करेंसी है इंडियन रुपी। एक दिलचस्प बात ये कि Asian countries में ज़्यादातर आपको रुपी ही नज़र आएगा, थोड़े से स्पेलिंग्स डिफरेंट होंगे। इसके प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी। अगला मुल्क है अफ़गानिस्तान, और अफ़गानिस्तान अब जो है उसे इमारात का नाम दिया जा, जाता है, इस्लामी अफ़गानिस्तान इमारात इस तरह से, और इसका कैपिटल है काबुल। इसकी करेंसी है अफ़गानी और इसके हेड ऑफ स्टेट जो है वो है मौलवी हैबतुल्लाह आखुनज़ादा। अगला मुल्क है चाइना। चाइना का कैपिटल बीजिंग और इसकी करेंसी है युआन। इसका हेड ऑफ स्टेट या प्रेसिडेंट जी जिनपिंग है। जापान टोक्यो और करेंसी येन, और इसका हेड ऑफ स्टेट है फ्यूमियो किशिदा। ये 4 अक्टूबर 2021 से है। इसके साथ साथ जापान में बादशाहत है सिंबॉलिक। अगला मुल्क है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया भी Asian country है, मुस्लिम कंट्री है और इसका कैपिटल है जकार्ता। करेंसी है इंडोनेशियन रुपया, थोड़ा सा स्पेलिंग का डिफरेंस, यानी रुपया ही है। और इसके हेड ऑफ स्टेट हैं जोको विदोदो।
यहाँ मैं आपको एक और बात कहना चाहूँगी कि जब आप किसी भी मुल्क के हेड ऑफ स्टेट या प्रेसिडेंट या कोई भी उनके नाम जब याद कर रहे होते हैं तो यकीनी तौर पर क्योंकि वो हम हम उनसे ज़्यादा फैमिलियर नहीं होते तो वो हमारे लिए बहुत मुश्किल होते हैं। इसलिए कोशिश करें कि आप जब वो नाम प्रोनाउंस करें तो अपने माइंड में उस लफ्ज़ को लिखने की कोशिश करें, क्योंकि इससे आपको बहुत अच्छे तरीके से वो चीज़ याद हो जाएगी। अब हमारे पास नेक्स्ट कंट्री है थाईलैंड, जिसका कैपिटल है बैंकॉक और इसकी करेंसी है भात। इसके हेड ऑफ स्टेट है प्रयुत चाओ चा, ये प्राइम मिनिस्टर हैं। यहाँ किंगडम है जिसका नाम है विजया रोलकॉन। अगला अगली कंट्री है साउथ कोरिया, जिसका कैपिटल है सियोल और इसकी करेंसी है साउथ कोरियन वॉन के आर डब्ल्यू और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट या प्रेसिडेंट जो हैं वो हैं मून जे इन। फिर दूसरा मुल्क है वियतनाम और इसका कैपिटल है हनोई, करेंसी है डोंग वीएनडी और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं ग्युन जुआन फू प्रेसिडेंट। अगला मुल्क है फिलीपाइंस, जिसका कैपिटल है मनीला और इसकी करेंसी है फिलीपाइंस पेसो। आ, आप इस तरह भी रेफरेंस बना सकते हैं कि फिलीपाइंस पेसो पीएचपी। और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं रोड्रिगो राव ड्यूटर्टो, प्रेसिडेंट हैं ये यहाँ के। और अगला मुल्क है सिंगापुर और इसका कैपिटल भी सिंगापुर है। यहाँ मैं आपको एक बात ये बताऊं कि जब किसी मुल्क का जो नाम हो वही कैपिटल हो, इट मीन्स वो किसी और मुल्क के अंडर है, किसी की कॉलोनी है। तो सिंगापुर के साथ भी एग्जैक्टली यही है और यहाँ की करेंसी है सिंगापुर डॉलर एसजीपी। और यहाँ की हेड ऑफ स्टेट है हलीमा बिनती याकूब, प्रेसिडेंट हैं ये यहाँ के। फिर कुछ और कंट्रीज, हांगकांग जिसका कैपिटल है, क्योंकि हमने पहले भी आपको बताया कि कुछ ऐसी ऐसे एरियाज हैं जो कि किसी और के ज़रिए कंट्रोल होता है, तो इसका ये अंडर एडमिनिस्ट्रेशन है चाइना के और इसकी करेंसी है हांगकांग डॉलर। इसका हेड ऑफ स्टेट है कैरी लैम, ये तकरीबन ट्वेंटी सेवनटीन से है और ये यहाँ के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। सीई का मतलब है चीफ एग्जीक्यूटिव। अगला मुल्क है उज़्बेकिस्तान, जिसका कैपिटल है ताशकंद, जिसे हम कहते हैं ताशकंद, और इसकी करेंसी है उज़्बेकिस्तान सोम यूजेडएस। यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं या प्रेसिडेंट हैं शौकत मेरिनोवी मिर्जोयोन।
अगला है हमारे पास सऊदी अरेबिया, रियाद कैपिटल है और इसकी करेंसी है सऊदी रियाल। दिलचस्प बात यह है कि अरब मुल्कों में बहुत सारे मुल्कों के जो Currencies हैं वो रियाल और दिरहम हैं, लेकिन उसके साथ उसकी कंट्री अटैच होती है जिससे हमें डिफ्रेंशिएट करने में आसानी होती है। यहाँ के बादशाह हैं सलमान बिन अब्दुल अजीज, यहाँ बादशाहत है सऊदी अरेबिया में। अगला मुल्क है कतर, जिसका कैपिटल है दोहा और इसकी करेंसी है रियाल, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, लेकिन उसके साथ लगता है कतरी रियाल क्यू ए आर। और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं शेख खलीफा बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज। अगला अगली कंट्री है ताइवान, इसके कैपिटल है ताई ताइपाई सिटी और करेंसी है न्यू ताइवान डॉलर। और यहाँ की हेड ऑफ स्टेट जो है वो है साई इंग वेन, प्रेसिडेंट है ये यहाँ की। दूसरी कंट्री है एशियन इसराइल, मोस्ट कंट्रोवर्शियल, और इसका कैपिटल है यरूशलेम। करेंसी है इसराइली न्यू शेकल, इसे शकील भी कहते हैं, शकील भी कहते हैं। और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं आइजक हर्जोग, प्रेसिडेंट। फिर कुछ और कंट्रीज यहाँ जिनमें आती है कंबोडिया। कंबोडिया का कैपिटल है नामफेन, करेंसी है रेला और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं नोरोदम स्यामनी, किंग है, यहाँ भी बादशाहत है कंबोडिया में। अगला मुल्क है मालदीव। मालदीव एक मुस्लिम कंट्री है और इसका कैपिटल है माले। यहाँ की करेंसी है मालदीवियन रुफिया और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम मोहम्मद सालेह। दूसरा मुल्क है म्यांमार। आप लोगों ने करीब करीब में सुना भी होगा कि म्यांमार और बर्मा एक ही नाम है, बर्मा पुराना नाम है और म्यांमार नया नाम है इसी मुल्क का, जिसमें आप लोगों ने सुना होगा कि किस तरीके से आंग सान सूची के साथ क्या कुछ हुआ। She was the head of state और उसके साथ कुछ प्रॉब्लम्स हुई और फौज ने वहाँ कब्जा कर लिया इक़्तिदार पे। वहाँ का कैपिटल है नेफिदा और करेंसी है वहाँ की क्यात। और इस वक्त जो वहाँ शख्सियत हुकूमत कर रही है वो बेसिकली एक्टिंग है, उसका नाम है मेंट सेव, फरवरी फर्स्ट फरवरी 2021 से। अगला मुल्क है बांग्लादेश, हमारा पड़ोसी मुल्क, और उसका कैपिटल है ढाका, करेंसी है टका और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट है मोहम्मद अब्दुल हामिद या हमीद, प्रेसिडेंट। और नेक्स्ट कंट्री है लाओस।
उसका कैपिटल है वेंशियन है, करेंसी है किप और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट जो हैं वो प्रेसिडेंट हैं, वो है थोंगलम सोलेथ। और अगली कंट्री है नेपाल। नेपाल एक हिंदू कंट्री है और यहाँ का कैपिटल है खटमंडू। यहाँ की करेंसी का नाम है नेपालीज रूपी और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो है विद्या देव बंदरी। फिर यहाँ कुछ और ममालिक, मंगोलिया, ये भी एक Asian countries है और इसका कैपिटल है उलान बातर, करेंसी है टोगरोक और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं युखनादम कुरलोसुख, प्रेसिडेंट हैं यहाँ के। नो डाउट कि ये चीज़ें प्रोनाउंस करने में थोड़ी मुश्किल हैं, लेकिन अगर आप कुछ मरतबा इन्हें बार बार प्रोनाउंस करें then you can get a good familiarity with these names. क्योंकि आप किसी अच्छे अहदे के लिए कोशिश कर रहे हैं, अपना फ्यूचर बनाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो यकीनी तौर पर आपको मेहनत की सख्त ज़रूरत है और we can not deny these things, we can't ignore. अगला मुल्क है श्रीलंका, उसका कैपिटल है श्री जावंदपुरा कोटे और करेंसी है श्रीलंकन रूपी। यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं गोताबाया राज राजा कप्सा, प्रेसिडेंट हैं ये यहाँ के। अगला मुल्क है क्रिसमस आइलैंड, यहाँ का कैपिटल है फ्लाइंग फिश को। क्रिसमस आइलैंड, मैंने आपको ये बताया कि एशिया के बहुत सारे एरियाज हैं जो अब भी किसी ना किसी की कॉलोनी है और ये ऑस्ट्रेलिया की कॉलोनी है, इसलिए यहाँ की करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और यहाँ के head of state David Hurley, ये बेसिकली गवर्नर जनरल हैं, क्योंकि इसका असल जो हेड ऑफ स्टेट कहा जाएगा वो वो होगा जो ऑस्ट्रेलिया का प्राइम मिनिस्टर होगा या ऑस्ट्रेलिया, या हम इसे बेहतर तौर पर इस तरह समझ सकते हैं क्योंकि तमाम इंग्लिश कंट्रीज जो हैं वो अब भी मलका बरतानिया के ज़ेरे तहत हैं, तो यहाँ का जो हेड हेड ऑफ स्टेट होगा वो होगी मलका बरतानिया यानी एलिजाबेथ टू। अगला मुल्क है मकाओ, इसका कैपिटल है, आ, ये भी चाइना का एक एडमिनिस्ट्रेट एरिया एरिया है, इसलिए इसका कैपिटल सिटी भी मकाओ ही है। तो इसका इसकी करेंसी है मैकनीज पटाका और यहाँ की हेड ऑफ स्टेट है होलेत स्नेगे, ये यहाँ के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। चीफ एग्जीक्यूटिव का मतलब ये होता है कि वहाँ उस मुल्क में फ़ौज की हुकूमत है। अगला अगली अगला मुल्क नॉर्थ कोरिया, जिसका कैपिटल है प्योंगयांग और यहाँ की करेंसी है नॉर्थ कोरियन वॉन। यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं किम जोंग उन। ये यहाँ के सुप्रीम लीडर हैं। सुप्रीम लीडर का मतलब ये, ये होता है कि वन एंड ऑल, हर चीज़ की पावर सिर्फ उस एक शख्स के पास होती है। अगला मुल्क है आर्मीनिया और यहाँ का कैपिटल है येरेवान। यहाँ की करेंसी है ड्रैम और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट या प्रेसिडेंट हैं आर्मेन वारदानी सार्किसियन। अब हम आ रहे हैं कुछ अरब कंट्रीज की तरफ। उनमें अरब कंट्रीज में है लेबनान, जिसका कैपिटल है बैरूत और जिसकी करेंसी है लेबनीज पाउंड और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं माइकल नेम आओ। अगेन it is किसी हद तक ये भी आ, किसी और के तसल्लुत में है। अगला मुल्क है सीरिया, शाम, जहाँ का कैपिटल है दमस्कस और यहाँ की करेंसी है सीरियन पाउंड। यहाँ के हेड ऑफ स्टेट या प्रेसिडेंट बशार हाफिजुल असद है। इससे पहले बश हाफिजुल असद के वालिद साहब भी यहाँ के प्रेसिडेंट थे। फिर उसके बाद ये it means कि अ टाइप ऑफ हम कह सकते हैं कि जद्दी पुश्ती तरह की हुकूमत है इस मुल्क में। फिर अगला मुल्क है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, जिसका कैपिटल है अबू धाबी और इसकी करेंसी है यूएई दिरहम। यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं शेख खलीफा बिन जायद बिन सुल्तान अल नहयान। ये यहाँ के सुप्रीम लीडर हैं। उसके बाद हमारे पास एक और मुल्क है इराक। ये भी अरब मुल्क है, इसका कैपिटल है बगदाद और इसकी करेंसी है इराकी दीनार। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं बरहम स्वाले। दूसरा मुल्क है यमन, यहाँ का कैपिटल है सना, यहाँ की करेंसी है यमनी रियाल और यहाँ हेड ऑफ स्टेट है मंसूर हादी प्रेसिडेंट। फिर दूसरा मुल्क है पैलेस्टाइन, फ़लस्तीन, ईस्ट यरूशलेम इसका कैपिटल है और इसकी करेंसी है इसराइली इसराइली न्यू शेकल और हेड ऑफ स्टेट है महमूद अब्बास। अगला मुल्क है हमारे पास ओमान। ओमान का कैपिटल है मस्कत, इसकी करेंसी है रियाल और हेड ऑफ स्टेट या यहाँ के सुल्तान है हातिम बिन तारिक अल सैयद। अगला मुल्क है ब्रुनाई दारुसलाम, यहाँ का कैपिटल है बांदर श्री बगावान और करेंसी है ब्रुनाई डॉलर। यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं हसन बल्किया, मनाक हैं ये यहाँ के बादशाह हैं। दूसरा मुल्क है भूटान, जिसका कैपिटल है थिम्पू और यहाँ की करेंसी है भूटानी गुलट्राम और यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो है जिग्मे थिनले, लेकिन यहाँ बादशाहत भी है, यहाँ के बादशाह भी हैं। और दूसरा मुल्क है हमारे पास ताजिकिस्तान, जिसका कैपिटल है दुशानबे और करेंसी है सुमानी। यहाँ के हेड ऑफ स्टेट या प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो है एमो माली रहमान। अगला मुल्क है किर्गिस्तान, जिसका कैपिटल है बिश्केक और करेंसी है सोम। यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं सदर जैपारो, ये प्रेसिडेंट हैं ये यहाँ के। दूसरा मुल्क है कुवैत, कुवैत सिटी कैपिटल है यहाँ का और यहाँ की करेंसी है कुवैती दिनार। यहाँ के अमीर हैं शेख अहमद अल सबा। अगला मुल्क है बहरीन, जिसका कैपिटल है मनामा, करेंसी है बहरीनी दीनार। हेड ऑफ स्टेट है सलमान बिन हमाद अल खलीफा, ये प्राइम मिनिस्टर हैं यहाँ के। फिर दूसरा मुल्क है हमारे पास तुर्कमानिस्तान, जिसका कैपिटल है अशखाबाद और करेंसी है तुर्कमेन न्यू मनात और यहाँ के हेड ऑफ स्टेट हैं गुरबंगली मलगुविलाच, ये प्रेसिडेंट हैं यहाँ के। और अगला मुल्क है अजरबैजान, जिसका कैपिटल है बाकू, यहाँ की करेंसी है मनात और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं इलिम हैदर ओगलू एलिवेर। Please watch, comment, like, share and subscribe our channel Dr. Raza Academy and Educational Consultancy. Thanks for watching.